आज हम एक दिवाली स्पेशल टेस्टी मिठाई बनाने वाले हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और मैक्स टू मैक्स 15 से 20 मिनट लगेगा इसे बनाने में और बहुत ही ज़्यादा आसान भी है और कम खर्चे में भी बन जाएगा क्योंकि इसके इंग्रेडिएंट्स बहुत ही कम हैं। और इसमें हमने कोई मावा या फिर जो मिल्क पाउडर है वैसा कोई यूज़ नहीं किया है, बहुत ही कम घी का भी यूज़ किया है, तो ये बहुत हेल्दी भी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही और टेस्टी और आसान रेसिपीज़ के लिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले मिक्सर का जार लेंगे और उसमें 10 से 15 बादाम डाल देंगे और 10 से 15 काजू डाल देंगे। इसके बाद 2 टेबलस्पून नारियल का बुरादा डाल देंगे। इसे डेसिकेटेड कोकोनट भी कहते हैं। ये कोई भी किराने की दुकान पे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। उसके बाद हम इसमें 3 टेबलस्पून के करीब गुड़ डाल देंगे। यहाँ पर जो मैंने 4 चीज़ें यूज़ की है, अगर इसमें से अगर आपके पास कोई भी एक चीज़ नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं या फिर इसके बदले कोई और अपनी पसंद की चीज़ डाल सकते हैं। फिर 2 टेबलस्पून घी डालेंगे। घी को अच्छे से हम गर्म कर लेंगे और उसके बाद 1 कप सूजी डाल देंगे। सूजी जो है वो बारीक वाली सूजी लेना है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसको मिक्सर में चलाकर उसको बिल्कुल ही बारीक कर लेंगे, फिर उसको आप यूज़ कर सकते हैं। फिर हम इसमें आधा कप दूध डालेंगे। नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला दूध डालना है। आधे कप में से पहले थोड़ा सा हम डाल देंगे और उसको अच्छे से हम सूजी के साथ में भून लेंगे और फिर बचा हुआ थोड़ा आधा हम बाद में डालेंगे। और इस तरीके से 2 बार में दूध डालकर हमें इस सूजी के साथ में अच्छे से इसे भूनना है। अच्छे से सूजी को 3 से 4 मिनट तक हम भून लेंगे। दूध डाल के भूनने के बाद ना इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने लगेगा। जैसे इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा हम इसमें शक्कर डाल देंगे। यहाँ पर मैंने पीसी हुई शक्कर ली है, आधा कप शक्कर डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से शक्कर को एडजस्ट कर सकते हैं। और शक्कर को डालने के बाद ऐसे मिक्स करेंगे और शक्कर में से भी पानी छूटने लगेगा और उस पानी को भी हम अच्छे से ड्राई कर लेंगे। और ये देखिए, ये हमारा जो सूजी का मिक्सचर है वो बिल्कुल ही तैयार है। और यहाँ पर ये देखिए, जो हमारा काजू बादाम का मिक्सचर था वो बिल्कुल ही अच्छी तरीके से हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसको ऐसे कट करके इसके छोटे-छोटे से ऐसे बॉल्स बना लेंगे ताकि अब हम इससे पेड़े बनाएंगे। ये देखिए, ऐसे मीडियम साइज़ के बॉल्स बना लेना है। और ये देखिए, जो हमारा मिक्सचर है वो अच्छे से ठंडा सा हो चुका है। इतना ठंडा करना है कि हम इसको अच्छे से टच कर पाएँ। और फिर इसके बाद हम इसको ऐसे फ्लैट कर लेंगे और फिर जो स्टफिंग की बॉल बनाई है उसको ऐसे डालकर इसको ऐसे हम अच्छे से सील कर देंगे हर तरफ से। पूरे अच्छे तरीके से ये सील हो जाना चाहिए। और उसके बाद हम इसको एक पेड़े का शेप दे देंगे। अगर आप चाहें तो अपने पसंद से कोई और शेप में भी इसको बना सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल ही अच्छे से हमने इसको पेड़े का शेप दिया है। इसको एक प्लेट के ऊपर रख देंगे और इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। आप इसको किसी भी तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने जस्ट इस पर थोड़े से ऐसे पिस्ते को लगा दिया है।
और ये देखिए हमारे सारे पेड़े बनके तैयार हो चुका है। तो देखा आपने कि इसको बनाना कितना ही आसान था और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ में हमने इसे बहुत ही जल्दी बना के तैयार किया है। मैं आपको इसको कट करके बताती हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा मुलायम है और मुंह में जाते ही घुल जाएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, तो इसको इस दिवाली पे ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।